नमस्कार दोस्तों, अभी आज हम अगेन और एक सेशन स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है Ultrasonic Testing का, जो लोग लेवल टू एंड लेवल थ्री करना चाहते हैं। चैप्टर नंबर फाइव, जो चैप्टर नंबर फाइव है उसका नाम है couplant. कैसे couplant यूज करना है, क्यों couplant, couplant use करना है, बहुत सारे उसके अलग-अलग रीजंस है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Ultrasonic sound energy के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद बीम स्प्रेड जो होता है उसके बारे में पूरा डेप्थ में डिस्कस करेंगे। I think मेरी आवाज आ रही है, राइट? चैट बॉक्स में डालिएगा प्लीज। ओके, तो हम लोग आज जो ये चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रैक्टिकल के साथ भी थोड़ा बहुत हमको कोरिलेट करना है। यहाँ पे हम लोग जो है वो थ्योरी का पार्ट कवर कर रहे हैं। ओके, दूसरी बात जो प्रैक्टिकल है ऑलरेडी हमारे गूगल ड्राइव में अवेलेबल है, तो वहां से लोग देख सकते हैं, ठीक है, जो लोग मेंबर है वो। ओके, पहला हमने चैप्टर डिस्कस किया, chapter number one application training and certification में लेवल वन का ड्यूटी के बारे में पूरा डेप्थ में डिस्कस किया। लेवल वन है वो कैलिब्रेशन कर सकता है, लेवल वन है वो एनडीटी को परफॉर्म कर सकता है। कौन सा एनडीटी? जिसमें उसके पास सर्टिफिकेट है वो, वो लेवल वन वही कर सकता है। लेवल टू क्या कर सकता है? लेवल टू जो है वो मेरे भाई परफॉर्म भी कर सकता है, कैलिब्रेशन भी कर सकता है, लेकिन वो एक्स्ट्रा में एक्सेप्टेंस रिजेक्शन भी कर सकता है। ओके, उसके लिए उसके पास रिटर्न इंस्ट्रक्शन का किसी का जरूरत नहीं है, बाय डिफॉल्ट वो है। बाकी लेवल वन को अगर एक्सेप्टेंस रिजेक्शन ऐसा बोलना है तो रिटर्न इंस्ट्रक्शन चाहिए लेवल टू एंड लेवल थ्री का। तो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया। लेवल टू है वो क्या कर सकता है, रिपोर्ट भी प्रिपेयर कर सकता है, राइट। तो रिपोर्ट प्रिपेयर करेगा तो उसके लिए बहुत ये एक प्रॉफिट, और एक जनरली लोग इसी की वजह से तो लेवल टू कर रहे हैं कि भाई सब अथॉरिटी मिले। एक लेवल टू है वो रिजल्ट भी बना सकता है, result acceptance rejection code standard and specification के हिसाब से बोल सकता है, थ्रू आउट फेमिलियर भी होता है। उसके बाद वो जनरली गाइड भी कर सकता है। किसको गाइड कर सकता है? लेवल वन को। यस, लेवल वन को गाइड कर सकता है, कैसे काम करना है, क्या काम किधर भी फंसा है, कौन कौन सी जगह पे तुम फंसे हो, वो वहां पे वो सॉल्व कर सकता है, ठीक है। लेवल थ्री क्या कर सकता है? लेवल थ्री लेवल वन लेवल टू दोनों को ट्रेन भी कर सकता है, दोनों को सर्टिफाइड भी कर सकता है। उसके बाद आई विजन सर्टिफिकेशन है उसमें भी क्लियर कर सकता है। उसके बाद वो कोई भी मेथड को डेवलप कर सकता है, कोई कौन सा मेथड कहाँ पे यूज करना है वो भी डिसीजन लेवल थ्री ले सकता है। तो बहुत सारे उसके वाइड स्कोप है लेवल थ्री के, ठीक है। तो ये भी हमने ऑलरेडी डिस्कस किया। तो आज हम और एक आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टू में। ऑलरेडी टू में भी हमने क्या डिस्कस किया, अल्ट्रासोनिक प्रिंसिपल के ऊपर, कि भाई अल्ट्रासोनिक प्रिंसिपल है वो वाइब्रेशन प्रिंसिपल पे काम करता है। जो हमारा ह्यूमन बॉडी है, हमारा आंख है, हमारा कान है, वो कहां से बीस साइकिल पर सेकंड से लेके बीस हजार साइकिल पर सेकंड, अदरवाइज लोग ऐसा बोलते हैं बीस हर्ट्ज से लेके टू बीस हजार हर्ट्ज तक ही हम लोग सुन सकते हैं, ठीक है। हम लोग उसी को इतना वाइब्रेशन होता तो ही वो हम लोग देख सकते हैं, सुन सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद हम लोगों को अल्ट्रासोनिक टेस्ट है, उसके बाद का फ्रीक्वेंसी चाहिए बीस हजार किलो, मतलब दो mega hertz, two ten raise to six hertz, इतना वाइब्रेशन, मतलब बहुत डेंजर वाइब्रेशन। एक पियानो वायर होता है, वो पियानो वायर के अंदर ऐसे वो केबल होता है ना, wire, wiring system, piano system होता है ऐसा वायर, उसको वाइब्रेट करते हैं तो वो कितना वाइब्रेट होता है एक सेकंड में, four thousand, four thousand one hundred hertz, उतना वो वाइब्रेट होता है। तो वो जो वाइब्रेशन है उतना होता है तो हम लोगों को वो आवाज से सुनाई देता है, अच्छे से रिंगटोन में समझ में आ जाता है, राइट। लेकिन, लेकिन मेरे को इतना, उससे भी ज्यादा two into ten raise to six, इतना बहुत ज्यादा high frequency, high hertz, high vibration, उतना वाइब्रेशन हम लोग देख भी नहीं सकते, सुन भी नहीं सकते। हम लोग सुन सकते हैं तो बीस से लेके बीस हजार के तक, ठीक है, हर्ट्ज, सॉरी not के, के तो ऑलरेडी हमने कर दिया है, हर्ट्ज तक, उतना हम लोग उस, उतना ही हम लोग देख सक, सुन सकते हैं, ठीक है। उसके आगे का जो वाइब्रेशन है वो हम लोगों का कैपेसिटी से बाहर जाता है, और वो जो है वो उसके आगे का वाइब्रेशन है उसको बोलते हैं अल्ट्रासोनिक वाइब्रेशन, और वही अल्ट्रासोनिक प्रिंसिपल के ऊपर हम लोग काम करते हैं। उसी का वजह से हम लोग, उसी के हिसाब से हम लोग डिसकंटिन्यूटी हमारी सीआरटी स्क्रीन के ऊपर फाइंड कर सकते हैं। वो हमने ऑलरेडी चैप्टर टू में डिस्कस किया। Chapter three practical based point of view है, वो भी हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। उसमें इको कैसे दिखाता है, इक्विपमेंट का कंट्रोल कैसा होता है, मेनू कैसे होते हैं, वो बात डिस्कस किया। चैप्टर नंबर फोर में wave propagation, reflection and refraction के बारे में डिस्कस किया। वेव प्रोपोगेशन चार टाइप के है। पहला कौन सा है? Couplant and ultrasonic sound energy. Couplant and ultrasonic sound energy के बारे में हम लोग आज थोड़ा डेप्थ में जाते हैं, ठीक है। तो प्राइमरी पर्पस कैसा? प्राइमरी मतलब मेन फंक्शन, मेन उसका काम, primary function of couplant is provide the suitable sound path between transducer and test surface. अगर मैं यहाँ पे कपलांट नहीं लगाया तो क्या होगा? अगर कपलांट नहीं लगाया तो लोचा ये होगा कि भाई मेरा जो मटेरियल है, साउंड पाथ है, वो एयर के अंदर उसका वाइब्रेशन, अल्ट्रासोनिक साउंड जो है एयर, एयर के अंदर कैसा है? जीरो है, जीरो। उसका रीजन क्या है? क्योंकि भाई वो एयर का डेंसिटी जीरो है, एयर का डेंसिटी जीरो है तो उसमें भाई बहेगा कैसे, उसमें पास कैसे होगा? इसी की वजह से हम लोगों को, समझो ये मेरा स्पेसिमेन है या ऑब्जेक्ट बोलते हैं, कुछ लोग जॉब बोलते हैं, यहाँ पे हम लोगों को कपलांट इसके लिए डालना जरूरी है क्योंकि ट्रांस इसके अंदर से ऐसा वेव्स तो निकलेगा ना, वो वेव्स अगर यहाँ पे एयर आ गया, ये एरिया में एयर आ गया, समझो ये दूसरा मैं दूसरा कलर से कर रहा हूं, ये बीच में एयर आ गया तो एयर में वो तो हमारा एनर्जी जीरो हो जाएगा, इसके अंदर शायद कुछ जा ही ना पाए। अगर जा ही, जाएगा ही नहीं तो हमको डिस्कंटिन्यूटी का घंटा मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। तो उसी की वजह से हम लोगों को यहाँ पे ये जो मैंने दिखाया ना कपलांट, तो कपलांट यहाँ पे मैं ड्रॉ किया है, तो वहाँ पे आपको कपलांट डालना जरूरी है। कपलांट के अंदर भले ही वेलोसिटी थोड़ा कम है, लेकिन कम से कम वेलोसिटी तो थोड़ा है, राइट। और एयर में क्या है, जीरो है। उसी की वजह से यहाँ पे अगर जाएगा तो थोड़ा बहुत अंदर घुसेगा, अंदर एनर्जी जाएगा, ठीक है, इसी की वजह से। ओके, तो हम लोग पॉइंट बाय, तो primary purpose of couplant is provide the suitable sound path, एक अच्छा सा साउंड पाथ देगा, ठीक है, बिटवीन किसके अंदर, किसके साथ में, तो कि ये ट्रांसड्यूसर और ये टेस्ट स्पेसिमेन, जो टेस्ट स्पेसिमेन है, टेस्ट सरफेस है, उसके बीच में ये टेस्ट सरफेस हो गया, ये टेस्ट ये ट्रांसड्यूसर हो गया, ये दोनों के बीच में एक साउंड पाथ जनरेट करेगा और वो देगा transducer and test surface. Okay, couplant must effective weight, okay, couplant must, must यहाँ पे लिखा है इफेक्टिव होना चाहिए। अगर इफेक्टिव ही नहीं है कपलांट तो कुछ काम का नहीं है। अगर कपलांट कुछ इफेक्टिव नहीं है, कपलांट के अंदर ये वेव्स नहीं आने दे रहा है, कपलांट जो है वो वेलोसिटी को पास नहीं होने दे रहा है, कपलांट जो है वाइब्रेशन ही होने नहीं दे रहा है, तो काम का क्या, कुछ काम का नहीं है। तो इसी की वजह से यहाँ पे क्लियर लिखा है कि कपलांट मस्ट इफेक्टिव, मतलब इफेक्टिव होना चाहिए, वेट और totally contact both surface and transducer of test specimen, दोनों का एकदम मस्त से चिपक जाना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखो चिपक गया है, राइट। ओके, आगे बढ़ते हैं। Couplant should have below property, couplant के अंदर यहाँ पे जो नीचे अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं उतना प्रॉपर्टी तो होना ही चाहिए। पहला प्रॉपर्टी क्या है, couplant must remove all air. अगर एयर रहेगा तो क्या होगा, वेलोसिटी ही नहीं जनरेट होगा, वह वाइब्रेशन ही जनरेट नहीं होगा, वाइब्रेशन अंदर घुसेगा ही नहीं। तो उसी की वजह से couplant must remove all air from between the surface as a air is very poor conductor of the sound. तो ये जो सरफेस हमारा है स्पेसिमेन का, वो जो सरफेस है उसके बीच में और ट्रांसड्यूसर के बीच में, ये दोनों के बीच में हमारा एयर नहीं रहना चाहिए। एयर रहेगा तो क्या होगा, कांड ये होगा कि एनर्जी ट्रांसफर ही नहीं होगा, एनर्जी ट्रांसफर नहीं होगा, फिर सीआरटी साहब इसमें कुछ नहीं है, इसमें कोई कोई दिखाई नहीं रहा, सब ओके है, घंटा ओके है, समझे, इसमें तो एयर आ गया है, समझे। इसके लिए यहाँ पे लिखा couplant must remove all air, air को रिमूव करना ही चाहिए, ठीक है। आगे दूसरा क्या है, couplant fills in and smooth out of irregularities. अभी यहाँ पे देखो कपलांट में एक कपलांट दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखो ये इरेगुलरिटी है, राइट।
ये सब फिल कर दिया ना couplant ने। ये काला काला कलर का जो है वो couplant है, ये काला काला कलर का है वो couplant है। तो इरेगुलरिटी है, सरफेस के अंदर रफनेस है, तो वो फिल कर देगा ताकि हमारा जो प्रोब है, ट्रांसड्यूसर है, वो अच्छे से घूमे, ठीक है। तो ये फिल कर देने का काम है उसका। तो उसके लिए यहाँ पे लिखा couplant fill in and smooth, smooth out irregularity on the surface of the test part. मतलब टेस्ट पार्ट के ऊपर समझो, मुझे ये बोलो लॉन्ग सिम के अंदर मुझे UT करना है, लेकिन वहाँ पे बहुत सरफेस का सारा चीज है, वहाँ पे स्पैटर है, बहुत सारा चीज है, तो क्या मेरा couplant है वो घूमेगा? couplant नहीं, सॉरी, ये ट्रांसड्यूसर अंदर घूम पाएगा? घूमेगा, लेकिन हमको परेशान करेगा वो, है ना। तो इसी की वजह से यहाँ पे लिखा है वो फिल हो जाना चाहिए, वो छोटा छोटा स्मूथनेस है, रफनेस है, वो फिल हो जाएगा तो ऊपर का सरफेस स्मूथ हो जाएगा, तो अच्छा चलेगा। Okay, couplant helps in a movement of the transducer over the surface of the contact testing. मतलब couplant हेल्प क्या हेल्प करेगा? Movement of the transducer. Otherwise हमको फीका सा couplant महसूस होगा, ऐसे थोड़ा जल्दी से रुक रुक के चलना चलना पड़ेगा, राइट। तो हमने देखा था ना कल प्रैक्टिकल देखा, उसमें क्या था, नॉर्मल प्रोब आप प्लेट के ऊपर घिस रहे थे, तो क्या हुआ, आपको और ज्यादा पानी डालना पड़ रहा था। क्यों? अगर पानी नहीं डालेंगे और सीधा ही करेंगे तो couplant तक तो घिस जाएगा, ऊपर से अंदर एनर्जी भी नहीं जाएगा, राइट। और couplant ऊपर से वो इरोइड, इरोइड तो नहीं बोलेंगे, वो क्या हो जाएगा, घिस जाएगा। हम लोग ऐसे ही बोलते हैं ना, घिस गया, इरोड हो गया, ठीक है, ऐसा हो जाएगा। उसी की वजह से couplant हेल्प क्या करेगा, हेल्प करेगा मूवमेंट, स्मूथ मूवमेंट करेगा, मस्त चकाचक मूवमेंट होगा, राइट, ऐसा मूवमेंट होगा, तो ऐसा होना चाहिए। Okay, a practical couplant must be easy to apply. Practically ऐसा couplant होना चाहिए कि इजी अप्लाई होना चाहिए और इजीली रिमूव भी होना चाहिए। अगर इजीली अप्लाई होगा तो अच्छा बात है ना, वरना ऑयल है, ऑयल उसमें क्या होगा, जनरली हम लोग ऑयल कम यूज करते हैं, राइट, couplant के तौर पे हम लोग पानी यूज करते हैं, या तो फिर क्या करते हैं, ग्रीस यूज करते हैं, राइट। अगर छोटा मोटा पार्ट है और थोड़ा ही काम है तो ग्रीस यूज करते हैं। तो ग्रीस हम लोग क्यों करते हैं? क्योंकि वो जल्दी से अप्लाई हो जाता है और रिमूव भी अच्छे से हो जाता है। थिनर वगैरह क्लीनर से भी क्लीन कर सकते हो आप। और ऑयल को वो क्लीनर थिनर आपका पैसा ज्यादा जाएगा उसको क्लीन करने में, ऊपर से पानी से धोओगे ना तो भी नहीं वो निकलेगा। ऑयल थोड़ा चिपकता रहेगा, स्निग्धी है, राइट, विस्कस है, वो चिपक के रहेगा उसी की वजह से। लेकिन couplant क्या ना होना, कैसा होना चाहिए? Practical couplant must be easily apply, जल्दी से अप्लाई भी होना जाना चाहिए, जल्दी से रिमूव भी होना जाना चाहिए, ठीक है। क्योंकि एक तो काम हम क्यों कर रहे हैं, ये couplant तो एक तो काम का तो चीज है ही नहीं मटेरियल के ऊपर, लेकिन UT के लिए हम लोग डाल रहे हैं, अल्ट्रासोनिक टेस्ट करना है उसके लिए हम डाल रहे हैं, तो जल्दी से डाल भी देना चाहिए, जल्दी से रिमूव भी होना चाहिए, राइट और रॉन्ग?
ओके, अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मैंने एक कपलांट दिखाया गया है, यहाँ पे एक ट्रांसड्यूसर बोलो या प्रोब बोलो, जो भी, मैंने दोनों नाम डाले हैं अंदर ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। एक कपलांट है, एक अलग अलग कलर का, ठीक है। यहाँ पे स्पेसिमेन कुछ लोग बोलते हैं, कुछ लोग ऑब्जेक्ट बोलते हैं, कुछ लोग जॉब बोलते हैं, कुछ लोग लॉन्ग सीम, कुछ लोग सक सीम, जो भी बोलो आप। तो यहाँ पे ऐसा हम लोग काम करते हैं। यहाँ पे एक थोड़ा अलग से कलर में दिखाया गया है, ये प्रोब है, कपलांट है, ये टेम्पलेट है, वो थोड़ा बहुत घुसने के लिए यहाँ पे देखो ऐसा करके ऐसा रिटर्न आ गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ऑयल और water mixed with glycerine, two part oil and one part glycerine, ऐसा भी कपलांट लोग बनाते हैं भाई। आजकल मार्केट में बहुत पै-, जितना पैसा दोगे वैसा कपलांट मिलेगा आपको। आजकल तो ऐसा भी कपलांट अवेलेबल है, उसको एक बार डालो फिर उसको निकालने का जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली सूख जाएगा, वो एटमॉस्फेरिक में निकल जाएगा। ऐसा भी कपलांट, पैसा, पैसा जैसा दोगे वैसा आपको कपलांट मिलेगा। तो जनरली लोग क्या करते हैं, ऑयल एंड वाटर का मिक्सअप करते हैं, उसमें दो पार्ट वाटर या तो दो पार्ट ऑयल के रहेंगे और एक पार्ट उसका ग्लिसरीन का रहेगा। ऐसा भी एक कपलांट आता है, तो वो भी आप यूज कर सकते हैं। Are commonly used of couplant. Even the wallpaper paste has advantage of the advantages as a couplant. तो वॉलपेपर जो है वो भी वॉलपेपर पेस्ट आता है, ठीक है, पेस्ट, वॉलपेपर पेस्ट आता है, वो भी कपलांट के तौर पे हम लोग यूज करते हैं। तो ये भी एक अच्छा चीज है, ठीक है। Okay, heavier couplant such as grease और heavy oil can be used in rough and vertical surface. अगर मुझे ये बोलो ये मेरा वॉल है, ये, ये वॉल पे मुझे ut करना है, तो ये पानी डालेगा तो रुकेगा, पानी तो नीचे गिर जाएगा, राइट। तो उस टाइम पे वो पानी काम का नहीं है, उस टाइम पे वो कपलांट नहीं काम आएगा। इसके लिए आपको हैवी कपलांट लगाना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ ना, ये ग्रीस देखो, ये जो ग्रीस है ये देखो, ये गिरेगा, ये नहीं गिरेगा, एक बार चिपक गया तो चिपक गया, फिर निकालोगे तभी निकलेगा, राइट। तो वर्टिकल जैसा सरफेस है जहाँ पे कपलांट रुकने का हमारा काम है, कपलांट थोड़ा रुक जाए वैसा काम है, ओवरहेड पोजीशन है उसमें ut करना है, तब वर्टिकल पोजीशन में है उसमें ut करना है, तब पानी रुकेगा नहीं रुकेगा। तो उसी की वजह से उस टाइम पे हैवी थोड़ा कपलांट आपको यूज करना पड़ेगा। एज ए ut टेक्नीशियन आपको ये सब चीज पता होना चाहिए। अगर ये पता नहीं है ना तो आपको किधर से भी घुमा के वो फंसा सकता है कोई भी आदमी, ठीक है। इसके लिए मैं ये छोटा छोटा चीज समझा रहा हूं। आगे बढ़ते हैं। Specially formulated liquid and paste couplant are also available from ultrasonic equipment manufacturer. देखो स्पेशली फॉर्मुलेटेड, तो यहाँ पे देखो अलग-अलग टाइप का कपलांट यहाँ पे दिया गया है। वैसा भी मैन्युफैक्चरर बनाता है बहुत सारा ultrasonic इक्विपमेंट जो मैन्युफैक्चरर होता है ना, वो अलग-अलग कपलांट बनाता है। जैसा पैसा दोगे वैसा आपको कपलांट मिलेगा। उसका अगर ज्यादा, ज्यादा पैसा दोगे तो और अच्छा कपलांट मिलेगा, कम पैसा दोगे तो पानी तो है ही, बिना, बिना पैसा दिए, ठीक है, पानी यूज कर लो, ओके। लेकिन सब जगह पानी नहीं यूज करना है, वो भी एक प्रॉब्लमेटिक है। अगर मैं आपको ये बोलूं कि कुछ कपलांट में कुछ हम अल्ट्रासोनिक टेस्ट कर रहे हैं और समझो डुप्लेक्स में मैं कर रहा हूं या निकल बेस अलॉय में मैं कर रहा हूं, तो उस टाइम पे मैं पानी यूज करेगा तो चलेगा?
नहीं चलेगा। हाँ, पानी, पानी का टेस्टिंग होना चाहिए, वो सब चीज होना चाहिए, लेकिन उस टाइम पे आपको ऐसा couplant यूज करना पड़ेगा जो क्लोरीन उसमें ना हो, कम हो, सल्फाइड, फॉस्फेट, वो सब चीज कम हो वैसा, क्योंकि पानी के अंदर क्या है, पानी के अंदर क्लोरीन ज्यादा होता है, ठीक है, क्लोरीन है, सल्फर है, वो सब चीज कचरा चीज वहाँ ज्यादा रहता है, और वो क्या करेगा, वो कार्बन स्टील जो स्टेनलेस स्टील है उसके ऊपर डालेंगे तो स्टेनलेस स्टील के अंदर का क्रोमियम है, क्रोमियम उसको खींचेगा, उसको खींच के वो chromium carbide, chromium sulphide, chromium chloride, ये सब चीज बना के क्रोमियम साला लेके चला जाएगा। एक तो हमने पैसा ज्यादा दिया डुप्लेक्स में, स्टेनलेस स्टील में हमने पैसा ज्यादा दिया है, राइट, ज्यादा दिया है किसमें, क्योंकि ज्यादा क्रोमियम आए। क्रोमियम का काम क्या है, कोरोजन को रेजिस्ट करना। ऊपर से आप ऐसा ut करने के लिए घनचक्कर जैसा couplant डाल रहे हो तो वो तो क्रोमियम लेके निकल जाएगा, तो प्रॉब्लम, और क्रोमियम गया हमारे मटेरियल से तो क्या होगा, कोरोजन स्टार्ट हो जाएगा, राइट। तो उसी की वजह से couplant सिलेक्शन करना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके लिए आपको ये सब चीज समझना पड़ेगा। In circumstance where the liquid in paste undesirable, some जगह पे circumferential circumference where the use of the liquid and paste undesirable, मतलब कुछ कुछ ऐसी जगह होता है वहाँ पे आप लिक्विड नहीं यूज कर सकते, कुछ कुछ जगह ऐसा होता है कि आप पेस्ट यूज नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि उसके अलग अलग रीजंस होते हैं बहुत सारे, वहाँ पे आग लगने का चांस है, चलो तब क्या करोगे, लिक्विड नहीं यूज कर सकते ना आप। तो ऐसी जगह ऐसी होती है जहाँ पे ये सब चीज नहीं यूज कर सकते, उस टाइम पे thin rubber and rubber like material may be used, उसका भी एज अ couplant के तौर पे आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। In all cases the couplant should be thin as a possible, जितना पतला couplant रहेगा उतना अच्छा है, अच्छा है ना, उतना हमारा एनर्जी लॉस कम होगा, उतना जल्दी से एनर्जी हमारा ट्रांसफर होगा। जितना ज्यादा couplant, मोटा couplant में यहाँ पे मोटा लगा दूँ, बहुत मोटा couplant लगा दूँ तो क्या होगा, एनर्जी लॉस होगा ज्यादा, एनर्जी लॉस होगा तो प्रॉब्लम हमको। इसके लिए जितना पतला couplant है, हम हमारा काम क्या है, couplant लगाते क्यों है, पहले तो एयर को रिमूव करने के लिए, राइट, और एयर को रिमूव करने के लिए एक छोटा सा छोटा couplant लगा देंगे तो भी चल जाएगा ना, है? तो इसके लिए लिखा है यहाँ पे कि जितना पॉसिबल हो सके उतना कैसा रखना है, पतला रखना है। थिन मतलब पतला, एकदम पतला रखना है, राइट। तो उससे हमारा को फायदा है, है ना। ओके, आगे बढ़ते हैं। If the couplant is excessive, अगर couplant एक्सेस मतलब ज्यादा यूज कर दिया, लौंदा का लौंदा बोलते हैं हम लोग, इतना लौंदा क्यों लगा दिया, इतना बहुत ज्यादा क्यों लगा दिया, ऐसा बोलते हैं ना हम लोग, है ना। तो इतना ज्यादा लगा दोगे, it may act as a wedge and alter direction of the sound beam. Sound beam का डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा। साउंड देखो, हमने ऑलरेडी चैप्टर नंबर 4 में डिसाइड डिस्कस किया कि हमारा लॉन्जिट्यूडनल वेव, हमारा शियर वेव, वो जब ट्रांसफर होता है एक मीडियम से दूसरे मीडियम, एकॉस्टिक इंपिडेंस जो है उसमें अलग अलग होता है, तो जैसे ही ट्रांसफर होता है तो उसका वेलोसिटी चेंज हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसका एकॉस्टिक इंपिडेंस भी अलग है, और जैसे ही वेलोसिटी अलग हो जाएगा उसकी वजह से उसमें रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन होने का चांसेस है। और ज्यादा अगर couplant लगा दोगे तो ऐसा समझेगा, ये दो मीडियम समझेगा, ये एक मीडियम और दूसरा मीडियम। जैसे ही एक मीडियम से एनर्जी हुआ दूसरे मीडियम में ट्रांसफर हुआ तो वहां पे एनर्जी जो सीधे डायरेक्शन में जाता था शायद टेढ़ा मेढ़ा और एंगल में भी चाहे, और यही चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे बीम स्प्रेड का थ्योरी जो है वो हम डिस्कस करेंगे, तो हम लोग मैं समझाएगा उसमें, ठीक है। बीम स्प्रेड क्या होता है वो मैं करवाएगा। ओके, तो यहाँ पे इसके लिए लिखा है मोटा couplant आपको यूज नहीं, मोटा मतलब ज्यादा थिक, थिक couplant आपको यूज नहीं करना है। हाँ, जितना हो सके पॉसिबल है उतना थिन पतला यूज करो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ओके, couplant के बारे में डिस्कस कर लिया। अभी हम डिस्कस करते हैं सरफेस का, ये जो हमारा जो भी मटेरियल का, जो भी मटेरियल का हमको वो करना है, जो भी मटेरियल का हमको क्या करना है, अल्ट्रासोनिक करना है, उसका सरफेस तो क्लीन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? सरफेस ही क्लीन नहीं होगा लेकिन मैनेजर बोल देगा साहब हमारा मैनेजर बोल रहा है तो आप नहीं करोगे तो हम कंप्लेन करेंगे, कंप्लेन करेंगे, राइट? ऐसा होता है ना, आप जाते हैं, आप साइट पे जाते हैं तो आपको तो पता है। कल कॉल आया एक बंदे का, यहाँ पे अंकलेश्वर का ही बात है, सर वो ut करना है, वो एक प्लेट है उसका, सिंपल है, प्लेट है। बोला ठीक है फोटो भेजो, मैं कल आ जाते हैं हम लोग दस बजे इंजीनियर को भेज देते हैं। तब फोटो आया तो पता चला वो तो सरफेस पूरा रस्टेड कचरा कचरा चीज है। तो मैं बोला भाई इसको पहले आप क्लीन करो, क्लीन करने के बाद बोलो तो आप क्लीन करना पड़ेगा। हाँ क्लीन तो करना पड़ेगा, सरफेस मिनिमम तो क्लीन, मेरा प्रॉब चले उतना तो क्लीन करना ही पड़ेगा। तो बोलता है तब तो एक दिन लग जाएगा, एक काम करो एक दिन के बाद आओ। आप समझो सीरियसनेस समझो, वो सीधा बोला लेता, वहां पे सीधा हम चले जाते तो क्या होता, कांड हो जाता। कांड क्या होता, वहां पे हम लोग काम ही नहीं कर पाते। देखो इसी की वजह से ये टॉपिक जो है इसमें लिखा है, the surface of the test specimen can gradually affect the ultrasonic wave propagation. तो सरफेस जो है ना वो भी एक इफेक्ट करता है अल्ट्रासोनिक वेव प्रोपगेशन में। The rough surface can cause the undesirable effect such as reduction of the discontinuity and back surface amplitude due to the distortion of the wave direction. तो ये मैं अभी एक एक पॉइंट समझाता हूं। बैक सरफेस हम वो बोलते हैं ना, बैक वाली को आ रहा है, ऐसा हो रहा है, वो हो रहा है, मजा नहीं आ रहा है, बहुत सारे इको दिखा रहा है, उसका रीजन क्या? देखो अगर स्मूथ सरफेस है, यहाँ पे देखो फ्लैट एंड स्मूथ सरफेस दिखाया है, राइट, यहाँ पे फ्लैट एंड स्मूथ सरफेस है, ये ब्लैक कलर का है वो couplant है, ठीक है। यहाँ पे जो ब्लैक कलर का बीच में दिखाया है ना वो couplant है, वहां पे couplant लगाया है और ये सरफेस एकदम स्मूथ है, इसके लिए इसका बेस्ट चीज मिलेगा। और बेस्ट कैसा मिलेगा, देखो ये पहला यहां से जैसे ही ट्रांसफर हुआ तो ये फर्स्ट, फर्स्ट इको मिलेगा, इनिशियल इको बोलते हैं, राइट, इनिशियल इको हम लोग कैलिब्रेट भाई सीखा है ना, कैलिब्रेशन किया है तो हमने सीखा था ना, पहला इको कैसा मिलेगा, दूसरा इको कैसा मिलेगा कैलिब्रेशन का, नॉर्मल प्रॉब का कैलिब्रेशन, एंगल प्रॉब का कैलिब्रेशन, याद है कि भूल गए आप? हाँ याद है ना, जोर से बोलो भाई। ओके, तो देखो जब स्मूथ सरफेस होगा तब आपको यहाँ पे इनिशियल इको मस्त चकाचक मिलेगा। दूसरा जब आप दूसरा इको डिसकंटिन्यूटी होगा तो ये भी एकदम शार्प इको मिलेगा, एकदम मस्त चकाचक इको मिलेगा। लेकिन जैसे ही बैक इको मिलेगा वो भी ऐसे अच्छे से मिलेगा। लेकिन यही चीज अगर यहाँ पे सरफेस ऐसा कचरा है, देखो ऐसा कचरा सरफेस है तो उसमें कपलान घुस गया है, ये ब्लैक कलर का कपलान उसमें घुस गया है, लेकिन यहाँ से रेज निकलेंगे, सीधा निकलेगा तो ठीक है, लेकिन यहाँ से निकलेंगे तो यहाँ पे तो ऐसा एंगल बन गया ना, तो इसके लिए वो ऐसा जाएगा, यहाँ पे ऐसा एंगल बन गया इसके लिए ऐसा जाएगा, यहाँ पे ऐसा एंगल बन गया इसके लिए ऐसा जाएगा, यहाँ पे ऐसा एंगल है तो यहाँ ये जो रेज आया इससे ऐसा जाएगा, मतलब यहाँ पे कुछ कांड ऐसा होगा कि उसको एंगल बन जाएगा, इसमें स्प्रेड जो है वो कचरा चीज बन जाएगा, स्प्रेडिंग हो जाएगा, बहुत सारा स्प्रेड हो जाएगा। इसके लिए ये थोड़ा भी, ये थोड़ा तो ठीक है, बेस से थोड़ा ठीक है, लेकिन ये तो रफ सरफेस है, देखो ऐसा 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 दिया है, वो अगर ऐसा सरफेस होगा इसमें कपलान घुस गया सब जगह पे, लेकिन जब आप मटेरियल के अंदर से यहाँ से जैसे ऐसे जाएगा तो शायद ऐसा ऐसा रिफ्लेक्शन हो जाएगा, यहाँ पे दिखाया है, राइट। ऐसा अगर होगा तो सीआरटी स्क्रीन में क्या इफेक्ट होगा वो मैं आपको भी समझाने जा रहा हूं। देखो यहाँ पे बेस्ट है, ठीक है, तो यहाँ पे देखो पहला इको मस्त चकाचक मिला, फिर दूसरा डिसकंटिन्यूटी का मिला, तीसरा ऐसा लास्ट इको मतलब बैक सरफेस इको लास्ट में मिल गया, तो ये आ गया। अभी कुछ लोग बोलते हैं फ्रंट सरफेस क्या है, तो भाई ये पहला जब थिकनेस है आपका, उसके हिसाब से आपको पहला इको मिलेगा। वो फर्स्ट जो आपको इको मिला उसको फर्स्ट इनिशियल इको बोलते हैं। किसका है, कौन सा इको बोलते हैं? इनिशियल इको, ठीक है। दूसरा ये डिसकंटिन्यूटी का इको है। कोई भी समझो आपका 15 एम एम थिकनेस है तो ये 13 एम एम में मिला तो ये डिसकंटिन्यूटी का, लेकिन उसका ऐसा शार्प मिलेगा, राइट। अभी आगे बढ़ते हैं, अभी तीसरा जो बैक सरफेस लास्ट वाला इको है वो अच्छे से मिलेगा। वो एकदम समझो यहाँ पे ऐसा कोई जॉब है, ऐसा कोई जॉब है, ठीक है, तो यहाँ पे ऐसा जाके ऐसा रिटर्न आएगा तो लास्ट में बैक सरफेस इको मिलेगा। ओके, अभी ये रफ सरफेस है तो उसका इको कैसे मिलेगा वो मैं आपको बोलता हूँ। पहला इको है ना, आपको फर्स्ट इनिशियल इको ऐसा ऐसा शायद मिलेगा, क्यों? क्योंकि ये तो रफ सरफेस है। अभी डिसकंटिन्यूटी का इको आपको ऐसा मिलना चाहिए था, मिलेगा, ऐसा मिलेगा, लेकिन मिलना कैसा चाहिए था आपको? ऐसा मिलना चाहिए था, ऐसा ये जो है ना वैसा आपको मिलना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं मिला। देखो एकदम छोटा सा मिला, एकदम छोटा सा, इतना ही मिला, राइट। ये तो बहुत कंफ्यूज, ऐसा भी हो सकता है शायद वो ऐसा ऐसा करके ऐसा मिक्स हो जाए, ऐसा भी हो सकता है ऐसा करके मिक्स हो जाए, तो आप कंफ्यूज हो जाएँगे कि यार डिसकंटिन्यूटी ऐसा नहीं है साहब, जब ओके एक्सेप्टेड ऐसा करके आप आगे भाग जाएँगे और बोले, और डिसकंटिन्यूटी वहाँ रहेगा, रेडियोग्राफी करेंगे तो आप पकड़े जाएँगे कि ये तो कांड हो गया, आपने क्रैक पकड़ा ही नहीं, वहाँ पे तो क्रैक था, राइट, या तो डिसकंटिन्यूटी था, इरेगुलर डिसकंटिन्यूटी था, जो भी है, समझे आप। तो मेरे भाई यहाँ पे लोचा ये होगा, अगर रफ सरफेस है तो आपका ये डिसकंटिन्यूटी मिस होने का चांसेस है, इसी की वजह से हम बोलते हैं ना क्लीन करो। लेकिन मैंने तो सऊदी में तो ये सब चेक देखा है, सऊदी में देखा, दुबई में देखा, बहरीन में ये सब बराबर हमने काम करते हुए देखा, लेकिन इंडिया में क्या होता, मैं बहुत सारे लोगों को ऐसा देखा है, तुम करोगे नहीं करोगे तो बोलो, सीधा मुँह पे बोलो, मैं सीधा मैं कंप्लेन करता हूँ, नहीं करोगे ऐसा, मैं मेरे मैनेजर को कंप्लेन करता हूँ ना, या हम लोग अगर बोल भी देते हैं ना नहीं करेंगे साहब ये रफ सरफेस से हम नहीं करेंगे, पहले उसको क्लीन करवा, ठीक है मैं मैनेजर को कॉल करता हूँ, फिर मैनेजर का कॉल आएगा, भाई क्या है, क्या आपको चर्बी चढ़ गई है, क्यों नहीं कर रहे, ऐसा बात करते हैं। यहाँ पे क्वालिटी का नाम से बहुत सारे लोग ऐसे कचरे भरे हुए हैं ना, उसी की वजह से हमारा नाम खराब हो रहा है इंडिया का। तो हम लोगों को ये इंप्रूव करना है। जब हम ही लोग डट जाएँगे, नहीं साहब इसमें रीजन आपको समझाना पड़ेगा, आपको रीजन भी समझाने आता होना चाहिए, सर कोई डिसकंटिन्यूटी होगा तो मिस होने का चांसेस है, इसके लिए सर मैं आपको बोल रहा हूं कि रफ सरफेस है उसका थोड़ा क्लीन कर दो, मैं थोड़ा भी एक्सेप्ट करके आगे करवाता हूं, मतलब थोड़ा बहुत मैं कर भी देता हूं थोड़ा एडजस्टमेंट करके, लेकिन थोड़ा तो क्लीन करवाओ, ऐसा आपको समझाना आना चाहिए। उस टाइम पे आपको एटीट्यूड भी बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएगा। आप सीधा मैनेजर नहीं साहब रफ सरफेस हम नहीं करेंगे, तो फिर वो भी ईगोस्टिक बन जाएगा, वो तो घनचक्कर है ही, उसको ऐसा ही समझो वो तो घनचक्कर है ही, उसको तो कुछ पड़ी नहीं है, उसको तो काम से मतलब है। लेकिन यहाँ पे ऐसे लोग भरे पड़े हैं, तो हम लोगों को ये सब चीज इंप्रूव करना पड़ेगा। हमारा नाम तभी आगे आना चाहिए जब हम प्रॉपर काम करेंगे, क्वालिटी से काम करेंगे ना। ऐसा ही होता है साहब, आप देखो इसमें ऐसा प्रॉब्लम होता है, आपको टेक्निकल डाउट समझाना चाहना चाहिए कि साहब ये रफ सरफेस होगा तो उसका ये डिसकंटिन्यूटी का इको ऐसा गच-, कचरा बन जाएगा और डिसकंटिन्यूटी का इको ऐसा बन जाएगा, तो शायद ये भी हो सकता है कि इनिशियल इको के साथ वो मिक्स हो जाए, उसके लिए डिसकंटिन्यूटी मिस हो जाए, आपके मटेरियल के अंदर डिसकंटिन्यूटी होगा फिर भी प्रॉब्लम क्रिएट होगा, आपको हमको पता ही नहीं चलेगा ना हम लोग इसमें कैसे, और एक फजी जैसा महसूस होगा। ओके बैक सरफेस इको अगर रफ सरफेस है तो बैक सरफेस इको ऐसा मिलना चाहिए था आपको, लेकिन कैसा मिलेगा, ये ऐसा मिलेगा, वो भी एक प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये सब चीज आपको बहुत समझना जरूरी है। आगे बढ़ते हैं। ओके अभी देखो कुछ कुछ चीज ऐसा होता है कि डिजाइन ऐसा है तो भी आपको ध्यान रखना है क्या होता है, आपको ये तो पता होना चाहिए ना। को-, सर वहाँ पे तो डिसकंटिन्यूटी अच्छा सा इको मिल गया, क्या घंटा अच्छा मिल गया, वो तो उसका डिजाइन ऐसा था। तो आपको थोड़ा बहुत ये भी पता होना चाहिए कि यहाँ पे आपका जो रिफ्लेक्शन हुआ है वो उसका प्रॉब्लम है, सरफेस उसका इरेगुलर है, उसी की वजह से हुआ। इरेगुलर मतलब ये मटेरियल का इरेगुलरिटी नहीं, ये ऐसा जॉब ही ऐसा है आपका तो भी ऐसा होने का चाहिए। इसके लिए यहाँ लिखा है good back surface reflection. Back surface reflection आपको अच्छा चाहिए। बैक सरफेस रिफ्लेक्शन मतलब ये लास्ट वाला, ये बैक सरफेस रिफ्लेक्शन आपको अच्छा चाहिए तो indication good response from the material being tested, उसका रिस्पॉन्स भी अच्छा आना चाहिए। अगर ऐसा सीधा सरफेस होता तो अच्छा सा मस्त चकाचक ही को मिलता, यहाँ से आया यहाँ से ऐसा गया, सीधा मस्त चकाचक दिखता। लेकिन यहाँ पे बैक सरफेस का इको थोड़ा प्रॉब्लम करेगा, क्योंकि यहाँ पे आपका ये सरफेस जो है बैक सरफेस है वो भी आपका टेढ़ा है, एंगल टाइप का है, तो उसी की वजह से आपको ऐसा मिलेगा। अब back good back surface reflection indicate a good response from the material being tested. अगर गुड रिस्पॉन्स मिलेगा, अगर बैक सरफेस अच्छा होगा तो, otherwise it is reflected back it the surface, uh, source similar to the light striking as a mirror. अभी मैं ये बोलूं यहाँ पे मिरर है, ये देख रहे हैं ना आप, ये मिरर, अभी मैं यहाँ पे सीधा ऐसा सीधा लाइट मारेगा तो क्या होगा, मेरी आँखों पे सीधा लाइट आएगा, राइट। सीधा आप किसी के आँखों पे मार रहे हैं लाइट तो सीधा आँखों पे आएगा, राइट। और मतलब रिफ्लेक्शन अच्छा होगा एकदम, जैसा आप सीधा लाइट मार रहे हैं एग्जैक्टली डिग्री में जीरो जीरो डिग्री पे मार रहे हैं तो एग्जैक्टली आपको जीरो पे रिटर्न आएगा और आपकी आँखें में प्रॉब्लम होगा। प्रॉब्लम तो नहीं होगा, मतलब आपको थोड़ा ऐसा महसूस होगा कि रिफ्लेक्शन अच्छा आ रहा है, राइट। अगर वही चीज अगर मैं ऐसा एंगल से मारूं तो यहाँ से मारेगा तो ऐसा एंगल में ऐसा दूर पे जाएगा, राइट। तो हमारे ऊपर रिफ्लेक्शन प्रॉपर नहीं होगा। रिफ्लेक्शन प्रॉपर एग्जैक्टली जीरो चाहिए तो आपका सरफेस एकदम जीरो होना चाहिए। अगर एग्जैक्टली नहीं मिलेगा तब आपका एंगल होगा तो शायद यहाँ करके ऐसा निकल जाएगा, यहाँ से आया, यहाँ से आया और यहाँ से ऐसा गया, समझे। तो ऐसा भी चांसेस होने का चांसेस है। Okay, if the surface are not parallel, parallel नहीं है तो the reflection energy will be directed away from the transducer similar to the light falling in mirror of the angle. अगर ये जो अभी मैंने एंगल में दिखाया ना आपको, मिरर में है ना, मिरर में दिखाया ना, मोबाइल का टॉर्च भी आप लाइट करोगे तो अगर सीधा मारोगे तो सीधा आपके आँखों पे आएगा, अगर ऐसा एंगल पे मारोगे तो थोड़ा आगे चला जाएगा, मतलब रिफ्लेक्शन प्रॉपर नहीं होगा, ठीक है, प्रॉपर होगा लेकिन अलग डायरेक्शन में होगा। तो फिर मेरा ट्रांसड्यूसर यहाँ पे पकड़ पाएगा, यहाँ पे मेरा ट्रांसड्यूसर है, यहाँ पे तो नहीं है, तो यहाँ पे तो पकड़ नहीं पाएगा। इसके लिए बैक सरफेस को आपको अच्छा नहीं मिलेगा। तो आपको अगर प्रॉपर रिस्पॉन्स चाहिए, गुड रिस्पॉन्स चाहिए तो यहाँ पे ऐसा है, ठीक है, गुड रिस्पॉन्स चाहिए तो सीधा होना चाहिए। देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एक फर्स्ट इको आपको ऐसा मिल गया, फिर सेकंड इको ऐसा मिलेगा, ऐसा मिलेगा। एक्चुअल कैसा होना चाहिए था, ऐसा मस्त चकाचक होना चाहिए था। अगर ये ऐसा होता, अगर वो ऐसा सीधा एकदम सीधा सरफेस होता तो ठीक है, ऐसा सीधा सरफेस होता ना तो ऐसा होता, लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ पे एंगल में है, उसी की वजह से आपको खाली इतना ही मिलेगा, ये फर्स्ट इनिशियल इको मिलेगा, फिर आपको ऐसा करके ऐसा निकल जाएगा। समझे आप? समझे कि ऊपर से गया? ओके, आगे बढ़ते हैं। ओके, कुछ कुछ डिजाइन ही ऐसा होता है तो आप कंफ्यूज होने का चांस है, तो कंफ्यूज नहीं होने का, उसको फॉल्स इंडिकेशन बोलेंगे, कंफ्यूज नहीं होने का है भाई। अगर समझो मेरा ऐसा ऐसा एक मटेरियल है, ऐसा सीधा, ठीक है, यहाँ पे बीच में एक हॉल है, तो हॉल है उसको तो हम नाबूद नहीं कर सकते ना, वो तो है भाई कीवेज के लिए रखा गया है, कुछ रीजंस के लिए रखा गया है, उसका डिजाइन ही ऐसा है। तो भाई यहाँ पे लिखा है अ फिजिकल शेप और contour of the part must be considered when attempting the discon discern whenever a discontinuity indication in real और फॉल्स। आपको ये पता होना चाहिए ये discontinuity. As a NDT technician आपको ये नहीं पता है ना तो बहुत कंफ्यूजन जन है, साहब यहाँ पे तो क्रैक है या तो कुछ डिसकंटिन्यूटी है, पोरोसिटी पकड़ लिया मैंने, क्या घंटा पकड़ लिया। जब यहाँ पे आप एक्सकेवेशन करोगे, खोदना स्टार्ट करोगे, ग्राइंडिंग करोगे तो पता चलेगा यहाँ पे तो पहले से वॉल था। तो डिजाइन आपको पता होना चाहिए। इसके लिए बोलते हैं ना, जो NDT टेक्नीशियन है ना वो बहुत नॉलेजेबल होना चाहिए। NDT टेक्नीशियन है ना वो ut मशीन तो चलाते आना ही चाहिए, थोड़ा बहुत ड्राइंग भी देख लेना चाहिए। आजकल मल्टी मल्टी इंजीनियर का मार्केट है, मल्टी एडवांस NDT का मार्केट है, राइट। तो अगर आप यहाँ पे पोरोसिटी था साहब मिल गया मुझे और आप खोद दिया और खोदा तो पता चला यहाँ पे तो पहले से ही वो as a by default design ही ऐसा है उसका, तब क्या आप भरेंगे, कितना लॉस हो जाएगा, बहुत सारा लॉस हो जाएगा भाई। ओके, अभी ये हो गया। यहाँ पे आपको बैक सरफेस जो है यहाँ पे ऐसा करके ऐसा करके शायद ऐसा भी आए या फिर ऐसा करके ऐसा जाए, जो भी है जैसा भी जाए वो अंदर जाएगा, लेकिन ये डिजाइन ऐसा है इसके लिए। यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है, यहाँ पे ऐसा आया, ऐसा आया, ऐसा आया, यहाँ पे गया, यहाँ पे गया, यहाँ पे गया, तो इसका सरफेस यहाँ पे ऐसा है, तो ये भी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन आपको समझना है फॉल्स इंडिकेशन है, ये कोई सही इंडिकेशन नहीं है, ये कोई डिसकंटिन्यूटी नहीं है, ये आपको समझना है। यहाँ पे समझो ऐसा कोई है चीज, तो यहाँ पे बीम स्प्रेड हुआ, बीम स्प्रेड की वजह से भी आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, आपको प्रॉपरली समझना पड़ेगा ये क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो ये सब चीजें ना, example of the sound path leading the spurious indication, spurious indication, spurious indication, ठीक है, ये सब चीज। अभी बीम स्प्रेड का थियरी है थोड़ा बहुत। बीम स्प्रेड में क्या लोचा होता है, it is the testing long specimen. अगर आप लॉन्ग स्पेसिमेन जैसे कि शाफ्ट है वैसा आप उसका स्पेसिमेन का ut कर रहे हैं, ut का कितना थिकनेस लिमिट है कोई बोल सकता है? ut कितने, एमटी कितने थिकनेस में हम कर सकते हैं? Magnetic particle test chat box में कोई डाल सकता है प्लीज, कितना लिमिट तक हम लोग मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट कर सकते हैं, कोई बोल सकता है चैट बॉक्स में, या ऑफलाइन वाले भी चलेगा, ऑफलाइन वाले कोई बोल सकता है? आपने तो एमटी किया है यहाँ पे बैठ के ही, भूल गए?
6.35 mm तक ही मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। उससे और डेप्थ में जाओगे तो आप नहीं कर सकते हैं, और डेप्थ में आप मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट नहीं कर सकते हैं। अगर DPT, DPT open to the surface होगा, ओपन टू द सरफेस होगा, वही डिसकंटिन्यूटी फाइंड आप कर पाएँगे, अदरवाइज आप नहीं कर पाएँगे। डीपीटी, आरटी, आरटी तो थिकनेस में कोई लिमिट नहीं है, लेकिन आपको लेमिनेशन नहीं चेक करके देगा, लेमिनेशन जो है वो आपको पता नहीं चलेगा उसमें, ठीक है, राइट और रॉन्ग। तो ये सब चीज आपको पता होना चाहिए। वैसे भी ये मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट का भी एक कांड है। कांड ये है कि बीम स्प्रेड होता है, आपको कंफ्यूजन बहुत जनरेट होता है। वैसे मुझे ये बोलो, अभी हम लोग वहाँ नहीं थे, हम लोग ut कितने थिकनेस पे कर सकते हैं, तो बोल सकता है? हम्म? उसका कोई लिमिट नहीं है आपका। मैं जो अभी कल मशीन दिखाया ना, वो मशीन में क्या था, five thou-, five thousand, five thousand M M, मतलब 5 मीटर तक आप UT का, वो डिपेंड ऑन मटेरियल, सॉरी आपका मशीन जो है उसका कैपेसिटी, बाकी उसका कोई लिमिट नहीं है। मटेरियल थिकनेस आप कितने भी थिकनेस में कर सकते हैं, डिपेंड ऑन योर मटेरियल, आप कितना वाइब्रेशन, आप कितना एनर्जी से ट्रांसमिट कर रहे हो उसके ऊपर, बाकी इसका कोई थिकनेस लिमिट नहीं है। किसी ने अच्छा भी लिखा, देखो वेरी गुड, खान सर ने लिखा है वेरी गुड, शैफुद्दीन सर ने भी लिखा, प्रकाश मिश्रा सर ने ओके वेरी गुड, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे रिस्पॉन्स दिया है, very good, thank you very much. तो मेरे भाई ये सब चीज आपको समझना है, ut का कोई थिकनेस लिमिट नहीं है। एमपीटी का 6.35 तक, वो भी अप्रोक्स, शायद, शायद ऐसा भी हो सकता है कि 6 एमएम तक भी आप ना पकड़ पाए, ऐसा भी हो सकता है। तो आगे बढ़ते हैं। तो ऐसा हमने तो, हमने तो कांड कर दिया, हमने तो पता कर दिया, चलो 10 मीटर का मेरा एक जॉब है या 5 मीटर का है, 3 मीटर का जॉब है, उसका पूरा का पूरा भरा हुआ है, मतलब पूरा पूरा फोर्जिंग है, उसका मैं UT करने बैठा हूं। तो यहाँ पे मैंने एक ट्रांसड्यूसर लगा दिया। अभी मैं यहाँ से स्प्रेड करेगा, यहाँ से मेरा ये जाएगा, यहाँ से ऐसे जाएगा, यहाँ से ऐसे जाएगा, फिर ऐसे रिटर्न आएगा। एक्चुअली यहाँ पे आना है, देखो कितना डिस्टेंस काट लिया उसने, राइट और रॉन्ग। यहाँ से गया, यहाँ से ऐसे गया, फिर यहाँ पे फिर ऐसा एंगल प्रॉब्लम। फिर दूसरी बात, यहाँ पे समझो कुछ ऐसे भी हो सकते हैं कि यहाँ से जाने के बाद ऐसा भी हो सकता है, शियर वेव भी बन जाएगा, शियर वेव आगे पीछे आगे पीछे ऐसा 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 चलता रहेगा, फिर ऐसे ऐसे रिटर्न आएगा तो, तो लग जाएगी, ऐसा भी हो सकता है ना। तो यहाँ पे ये सब चीज हमको समझना जरूरी है। If the test is long specimen, reflection of the spreading beam can produce the false indication. आपको फॉल्स इंडिकेशन होने का चांसेस है, ठीक है। On the CRT screen in shown below. तो यहाँ पे देखो ये सीआरटी स्क्रीन है, ठीक है, ये सीआरटी स्क्रीन है। पहला आपको इको बराबर मिला, लेकिन ये फर्स्ट बैकवॉल मिला, फिर ऐसा घन चक्कर जैसे बहुत सारे इको मिले आपको। तो ये सब चीज क्या है, ये सब चीज आपका ये बीम स्प्रेड अंदर हुआ है उसका है।
तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, अरे यार ये क्या हो गया, क्या कुछ नहीं हुआ है, ये जस्ट है फर्स्ट बैक वॉल इको है, उसके पीछे ऐसे छोटे-छोटे बहुत सारे इको आए हैं, वो एक रिफ्लेक्शन के है, रिफ्लेक्शन के या तो स्प्रेड के बोल सकते हैं, बीम स्प्रेड हुआ है, ठीक है। वो बीम स्प्रेड का थियरी आएगा तो मैं अभी आपको समझाएगा। ओके, तो इसके बारे में तो shear wave may be generated with reflect and slip angle and opposite side where the mode convergence in take place. Mode convergence हमने चैप्टर नंबर 4 में सीखा। चार टाइप के हैं, कितने? चार टाइप के वेव्स है। पहला longitudinal wave, normal probe, angle probe में शियर वेव, उसके बाद सरफेस वेव और प्लेट वेव या लैम्बो, जो भी बोलो आप समझे, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूटिव वेव, ठीक है, ऐसा होता है। तो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया चैप्टर नंबर 4 में। तो ये मुझे इसमें चैप्टर नंबर यहाँ पे लिखा भी है मैंने कि वो सब चीज हुआ तो लॉन्ग समझो यहाँ से गया तो यहाँ पे ऐसा ऐसा भी होने का चांसेस है, तो ये आपको समझना जरूरी है। खली बली हमें तो, तो however this type of false signal will appear on the right side of the first back wall echo, तो यहाँ पे फॉल्स इंडिकेशन आपको दिखाएगा। ओके, अभी ग्रेन स्ट्रक्चर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ कुछ अच्छे अच्छे ग्रेन होते हैं, ठीक है, स्टेनलेस स्टील में अच्छे फाइन ग्रेन है तो उसमें अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, लेकिन वही कास्टिंग का हो गया तो कास्टिंग में थोड़ा ग्रेन स्ट्रक्चर देखो, ये मैं स्टेनलेस स्टील का एक छोटा सा दिखाता हूँ तो आपको कंफ्यूजन ना हो, एकदम मस्त चकाचक ऐसा बैठा होगा, ठीक है, ऐसा। ये स्टेनलेस स्टील का एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूँ, फिर ऐसा नहीं समझने का ये स्टेनलेस स्टील है। अभी वही एक चीज कास्टिंग का दिखा रहा हूँ, छोटा मोटा उसका कोई ढंग धड़ा ही नहीं, उसको फाइन ग्रेन स्ट्रक्चर नहीं, कचरा ग्रेन स्ट्रक्चर बोलेंगे। तो इसमें बहुत कंफ्यूजन होगा मेरे भाई, यहाँ पे मैं एनर्जी ट्रांसफर करेगा तो ये इसको मारेगा, ये इसको मारेगा, ये इसको मारेगा, ये इसको मारेगा, फिर यहाँ से ऐसा आएगा, ऐसे ऐसे वेव करके यहाँ से ऐसा रिटर्न वेव आएगा, एकदम अच्छे से पैटर्न से मिलेगा हमको। लेकिन यहाँ पे ये शायद इसको मारे, ये शायद इसको मारे, ये शायद इसको मारे, या फिर इसको मारे, यार ऐसे और ऐसे, ऐसा क्रॉस में, ऐसा करके क्रॉस में आएगा, राइट। तो ये कंफ्यूजन होगा। इसी की वजह से लिखा है grain structure has a great influence on the acoustic property of the material. The steel forging generally fine grain structure and have a low damping effect on the sound beam. मतलब वहाँ पे जब फ्लक्चुएशन बहुत कम होगा, देखो यहाँ पे मस्त चकाचक है, फाइन ग्रेन स्ट्रक्चर है तो अच्छे से मिला, लेकिन ये फाइन ग्रेन स्ट्रक्चर नहीं है, देखो ऐसा कचरा चीज मिला आपको, राइट और रॉन्ग, समझे भी बात ऊपर से गया भाई। तो इसके लिए यहाँ पे लिखा है कि however the casting generally have a coarse grain structure. तो ये जो मैंने ड्रॉ किया था ना, ये कास्टिंग का ऐसा ऐसा, यहाँ पे शायद ऐसा ऐसा, ये कोरस ग्रेन स्ट्रक्चर है, ये जगह पे थोड़ा छोटा रहेगा, ये कोरस ग्रेन स्ट्रक्चर है, वहाँ पे कोई ढंग धड़ा नहीं है, उसका वाइब्रेशन ट्रांसफर होगा तो अच्छे से होगा, राइट। तो उसी की वजह से आपको ये सब चीज ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि भाई कोरस ग्रेन स्ट्रक्चर है मुझे ये बोलो, यहाँ पे एक मटेरियल है, यहाँ पे ऐसा एक क्रैक है, ठीक है, तो यहाँ पे पहले मैं प्रोब रखता हूँ पोजीशन ए में, तो पोजीशन ए में क्या होगा, पूरा का पूरा साउंड रिटर्न आएगा। तो पहला आपको पोजीशन में फर्स्ट इको आपको ऐसा मिलेगा, ये डिसकंटिन्यूटी पूरा का पूरा रिटर्न आया, इसके लिए इससे अच्छा मिलेगा, और थर्ड बैकवेल इको है तो थर्ड इको ऐसा मिलेगा, राइट। तो ऐसा हमको इसके बीच में ये जो है डिसकंटिन्यूटी है वो हमको पता चला। लेकिन अगर बी पोजीशन में मैं देखूँ तो बी पोजीशन में भी अच्छा थोड़ा बहुत होगा, लेकिन यहाँ पे ये थोड़ा अच्छा सा ऐसा मिलेगा, ये भी थोड़ा अच्छा मिलेगा, लेकिन सी पोजीशन है वो तो यहाँ पे ऐसा पैरेलल जैसा हो गया है, इसके लिए शायद डिसकंटिन्यूटी का आपको इको दिखे ही ना, ऐसा भी हो सकता है ना। अगर यही चीज को मैं ऐसे समझाऊं कि यहाँ पे ऐसा कोई एक मटेरियल है, यहाँ पे मैं सी पोजीशन में लगाता हूं ऐसा, तो यहाँ पे ऐसा करके यहाँ शायद ऐसा करके ऐसा रिटर्न हो जाए, तो शायद आपको दिखे ही नहीं डिसकंटिन्यूटी, राइट और रॉन्ग। ये डिसकंटिन्यूटी है, यहाँ पे मैं जो ड्रॉ कर रहा हूं ना ऐसा डिसकंटिन्यूटी है, तो ए पोजीशन है वहां पे ऐसा आपको सीआरटी स्क्रीन मिलेगा, बी पोजीशन है वहां पे ऐसा मिलेगा, और सी पोजीशन है वो ऐसा मिलेगा। बहुत सारे लोग ऐसा कंफ्यूज होते हैं, यार ये हमको समझ में ही नहीं आता, ई को कैसे दिखाता है, क्या करता है, समझ में नहीं आता। तो याद रखो यहाँ पे बहुत सारा रेज रिटर्न भी आता है, बहुत सारा फ्लो होता है, और जितना फ्लो हुआ उसमें से शायद आधा तो रिटर्न आएगा, तो इसी की वजह से ये अच्छा सा दिखेगा। और यहाँ पे बी पोजीशन में थोड़ा कम आएगा, इसके लिए थोड़ा छोटा दिखेगा। और ये पोजीशन में तो समझो यहाँ से मैंने 100 लोगों को यहाँ से घुसाया, 100 रेज को, 100 रेज को, रेज तो गिनना नहीं है, मैं तो एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूं। यहाँ पे मेरा स्पेसिमेन है और ये ऐसा डिसकंटिन्यूटी है, ये 100 मैंने यहाँ पे रेज को अंदर घुसाया तो शायद 2-3 ही में रिटर्न आएँगे, राइट, उसको टकरा के 2-3 ही रिटर्न आएँगे ना, उसी की वजह से शायद यहाँ पे दिखे भी या ना भी दिखे, ऐसा भी हो सकता है। यही चीज ए के अंदर मैं दिखाऊं तो यहाँ से मैं, ये मेरा ट्रांसड्यूसर है ऐसा, यहाँ से मैं 100 रेज को ऐसा घुसाता हूं ऊपर से, 100 नॉच रेज को, एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूँ, 100 ऐसा होता नहीं है, ठीक है, 100 ऐसा होता नहीं है, एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूं। और ऐसा आया तो शायद आपको सबसे ज्यादा रेज रिटर्न आए, ऐसा भी पॉसिबिलिटी है ना, सबसे ज्यादा रेज रिटर्न आए, उसी की वजह से यहाँ पे एक अच्छा सा इंडिकेशन मिलेगा। नया कोई रॉकेट नहीं है भाई इसमें, एकदम सिंपल सी बात है। इसके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है when the discontinuity is not normal 90 degree, the incident wave reflection wave will be at angle and the shown below the result of the reduction of the amplitude discontinuity in display in CRT screen. तो अलग-अलग CRT screen पे अलग-अलग पोजीशन का दिखाया गया है। Position A, there is a sharp discontinuity indication and little back surface. देखो यहाँ पे फिर बैक सरफेस भी लिटल है, यहाँ पे बैक सरफेस देखो ज्यादा है, क्यों? क्योंकि यहाँ से जाएगा तो बहुत ज्यादा रिटर्न आएगा ना, यहाँ से एकदम सरफेस जमीन से, मतलब ये एंड सरफेस से, तो ज्यादा रिटर्न आएगा, तो इसका बैक सरफेस इको है वो थोड़ा मोटा रहेगा, इसका बैक सरफेस इको है वो छोटा रहेगा। क्यों? क्योंकि बहुत सारा डिसकंटिन्यूटी, डिसकंटिन्यूटी यहाँ था और बहुत सारे रेज वहाँ पे ही शोक गए हैं, राइट और रॉन्ग? तो उसी की वजह से ये जो बैक सरफेस है वो थोड़ा छोटा मिलेगा आपको ए में, पोजीशन ए में। वही पोजीशन सी में आपको बैक सरफेस इको थोड़ा बड़ा रहेगा। तो इसका हाइट देखो, ये बड़ा है ना, इसका हाइट छोटा है भाई। समझ में आया कि ऊपर से गया? घंटा समझ में आया? समझ में नहीं आया? उसको नहीं समझ में आया? नहीं आया ना, नहीं आया ना समझ में आया? फिर से भाई नया कोई रॉकेट नहीं है, ये, ये पोजीशन में ये डिसकंटिन्यूटी है, ठीक है। यहाँ से 100 रेज गए, कितने गए? 100 रेज गए, उसमें से 95 रेज रिटर्न आए। क्यों? क्योंकि ये, ये बीच में आ गया, बीच में आ गया, इसके लिए 95 गए, मतलब अच्छा सा इको मिला आपको। ये डिसकंटिन्यूटी जो है आपको बीच में अच्छा सा मिला। वही चीज बी में 900 रेज गए, ठीक है, यहाँ पे 95 रिटर्न आए, यहाँ पे 80 ही रिटर्न आए, ठीक है, वो थोड़ा एंगल में है ना डिसकंटिन्यूटी, तो शायद थोड़ा कम आया, इसके लिए थोड़ा उसका हाइट कम हो गया। लेकिन वही चीज सी के अंदर, सी में से 100 रेज यहाँ पे गए, कितने गए? 100, उसमें से 3 या 4 ही इको रिटर्न आए, क्योंकि ये पैरेलल है ना। मैं डिसकंटिन्यूटी के पहले डिस्कस कर रहा हूँ, डिसकंटिन्यूटी में 2 3 से 4 ही रेज रिटर्न आए, तो इसी की वजह से देखो एकदम छोटा सा मिला। वही चीज अगर मैं ये बोलूं कि 100 रेज यहाँ पे ए पोजीशन में गए, तो ए पोजीशन में आपको बैक, बैक इको जो है एकदम लास्ट इको, मतलब यहाँ से, यहाँ से रिटर्न आने का चांसेस कम है ना, क्योंकि बीच में ये भाई साहब डिसकंटिन्यूटी आएगा, मतलब बहुत कम आएगा, इसके लिए उसका इको थोड़ा छोटा मिला। वही अगर बी में थोड़ा ज्यादा मिला, क्योंकि ज्यादा मिलेगा, ए में, ए में कितना होगा, यहाँ से ऐसा 100 रेज गए, एक सॉरी सी के अंदर, सी के अंदर 100 रेज गए, लेकिन बहुत सारा ऐसा बैक सरफेस होगा ना, और बहुत कम ही यहाँ पे, तो इसी की वजह से लास्ट इको आपको थोड़ा बड़ा मिलेगा, क्योंकि ज्यादा बैक सरफेस ज्यादा हुआ है ना यहाँ पे। समझे कि नहीं समझे भाई? ऑनलाइन वाले को समझ में आया कि वापस समझाऊं, वरना मुझे आगे बढ़ना है भाई। समझ में आया ये इको कैसे बिहेव करता है उसके बारे में, इको कैसे बिहेव करता है समझ में आया? पहला इको क्यों ऐसा हुआ, दूसरा इको क्यों ऐसा हुआ, ये डिसकंटिन्यूटी है ऐसा। तो जैसा एंगल आप रखेंगे उसके हिसाब से आपका प्रोब का जैसा एंगल रखेंगे उसके हिसाब से आपको इको मिलेगा। कितना बैक मिल रहा है, अगर ज्यादा सरफेस डिसकंटिन्यूटी के ऊपर जा रहा है तो डिसकंटिन्यूटी अच्छा सा दिखेगा, अगर एक दो ही रेज पड़ रहे हैं और एक ही दो।